हेलो स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हम देखने के लिए जा रहे हैं class 10th civics का पहला चैप्टर है। पहला चैप्टर में क्या है, यहाँ पर देखो लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी। अब इस चैप्टर से रिलेटेड, चूंकि एग्जाम हमारा नज़दीक है, तो इस चैप्टर से रिलेटेड जो है ना जितने भी महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न बोले तो जितने भी दो अंक स्तरीय प्रश्न है ना, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और लास्ट में जो भी कुछ थोड़ा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उसके बारे में भी यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है हमारा, लैंगिक विभेद से क्या अभिप्राय है या लैंगिक विभेद से क्या समझते हैं। अब लैंगिक का मतलब होता है क्या, स्त्री और पुरुष के संबंधित, ठीक है। लिंग मतलब क्या होता है, महिला या पुरुष, और विभेद का मतलब क्या होता है, अंतर। यानी कि जब हम लैंगिक विभेद की बात करते हैं तो मेनली हम बात करते हैं कि जब महिलाओं और पुरुषों, लड़की या लड़का के बीच में जो अंतर किया जाता है लिंग के आधार पर, ठीक है, तो इसको हम लैंगिक विभेद बोलते हैं। अब लैंगिक विभेद में किस किस तरह का अंतर होता है देखने को मिलता है हमको, आम जीवन में देख पाते हैं हम कि लड़कियों का जो शिक्षा प्राप्त करने का स्तर होता है वो कम होता है लड़कों की तुलना में, यानी लड़कियां उतना शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाती जितना लड़का कर पाता है। लैंगिक विभेद एक, लड़कियां स्कूल नहीं जा पाती है, लड़का जा पाता है, वही शिक्षा वाला बात आ गया। बड़े बड़े उच्च स्तरीय जितने भी जॉब होते हैं वो जॉब जो है उसमें लड़कियों का प्रतिशतता कम होता है। यानी कि हमारे संसद में भी देखेंगे विधायक और सांसद भी है वो महिलाओं की संख्या वहां भी कम है। तो ये हमारे समाज में क्या, क्या दिखाता है, ये हमारे समाज में लैंगिक भेदभाव को दर्शाता है। आशा है लैंगिक विभेद समझ में आ गया। लैंगिक विभेद का मतलब होता है लिंग के आधार पर जो भेदभाव होता है उसको लैंगिक विभेद कहते हैं। यानी कि महिला या पुरुष, लड़का या लड़की में जो भेदभाव होता है उसको हम लोग लैंगिक विभेद कहते हैं। बस अब देखो ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है, ज़्यादा बड़ा करना नहीं है, क्योंकि अपने को क्या करना है, आंसर लिखना है, और वो भी चार से पांच लाइन में, चूंकि दो मार्क्स का क्वेश्चन है तो चार से पांच लाइन में लिखना है। तो अगर ज़्यादा बोल भी दिए ना तो कंफ्यूज हो जाओगे क्या लिखे क्या छोड़े, या चार पांच लाइन लिखो जो मेनली हम जो बोल रहे हैं।